हेलो बच्चों, manoj academy benipatti के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और पूरे मन लगा के अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी में आप लोग लगे होंगे। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आज बहुत ही प्यारा चैप्टर और बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर हम लोगों का क्लास 10 का तीसरा चैप्टर है, अर्थशास्त्र के अंतर्गत मुद्रा, बचत और साख के बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या है? मुद्रा। मेरे प्यारे बच्चों, मुद्रा के बारे में आप सभी जानते हैं। मुद्रा जिसे हम लोग आम बोलचाल के भाषा में रुपया पैसा कहते हैं। मुद्रा के बारे में क्या कहूं मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग के इधर ये कहावत है कि नहीं बाबू न भैया, नहीं बाबू न भैया, सबसे बड़ा रुपया। मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग के इधर कहावत है पैसा के महत्व के बारे में कि नहीं बाबू न भैया, सबसे बड़ा रुपया। मेरे प्यारे बच्चों, रुपया का वैल्यू नहीं बाबू न भैया, सबसे बड़ा इस दुनिया में क्या है? रुपया। इसी के महत्व के बारे में कहा गया कि आज के युग में मुद्रा की भूमिका काफी बढ़ गई है। आज के युग में मुद्रा की भूमिका, आज की समस्त आर्थिक ढांचा मुद्रा पर ही निर्भर है। यदि मुद्रा को हटा दिया जाए तो संभवतः हमारी आर्थिक व्यवस्था लड़खड़ा सकती है। वर्तमान युग में चाहे उत्पादन कार्य हो, चाहे उपभोग हो, विनिमय हो, वितरण हो, ये सभी मुद्रा के द्वारा ही होती है। इस तरह मुद्रा हमारे जीवन का एक आवश्यक अंग बन गई है। मुद्रा से मेरे प्यारे बच्चों हमें अनेक लाभ है। आप सभी जानते ही हैं कि आप कोचिंग पढ़ते हैं या स्कूल पढ़ते हैं तो वहाँ फीस जमा करना होता है, तो आप मुद्रा के माध्यम से जमा करते हैं। आपके पिता कहीं किसी भी कार्य में लगे होंगे तो उन्हें भी सेवा के बदले जो आय प्राप्त होती होगी वह मुद्रा के रूप में होती होगी। तो मेरे प्यारे बच्चों, कहने का मतलब ये हुआ कि मुद्रा हमारे जीवन के हर एक दशा को प्रभावित करता है। हम वर्तमान समय में मुद्रा को अपने इस आर्थिक ढांचा से, आर्थिक जीवन से हटा नहीं सकते हैं। इसलिए मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग के एरिया में कहा जाता है कि नहीं बाबू न भैया, सबसे बड़ा रुपया। अनेक अर्थशास्त्रियों ने मुद्रा के विषय में अपना अपना वक्तव्य दिए हैं। प्रोफेसर मार्शल के अनुसार, मार्शल ने क्या कहा है? मार्शल ने कहा है कि आधुनिक युग के प्रगति का श्रेय मुद्रा को है। मेरे प्यारे बच्चों, वास्तव में आधुनिक युग जो इतना प्रगति किया है, हम लोग पहले, हम लोग के पूर्वज जंगलों में रहता था।
उसकी आवश्यकताएं कम थी। लेकिन मुद्रा के आविष्कार होने से बहुत तेजी से विकास हुआ। तो मार्शल के अनुसार मेरे प्यारे बच्चों हम लोग याद रखेंगे आधुनिक युग के प्रगति का श्रेय मुद्रा का है को है। यह किसने कहा था? तो मुझे याद रखना है यह किसने कहा था, तो यह मार्शल ने कहा था। इसी तरह मेरे प्यारे ट्रेस्कॉट के अनुसार यदि मुद्रा हमारी अर्थव्यवस्था का हृदय नहीं तो रक्त प्रवाह अवश्य है। मेरे प्यारे बच्चों हमें ये याद रखना है ट्रेस्कॉट के अनुसार, ट्रेस्कॉट के अनुसार हमें क्या याद रखना है कि मुद्रा, मुद्रा ट्रेस्कॉट के अनुसार हमें क्या याद रखना है, यदि मुद्रा हमारी अर्थव्यवस्था का हृदय नहीं तो रक्त प्रवाह अवश्य है। मेरे प्यारे बच्चों आपसे अगर पूछा जाएगा कि यह कथन किसका है तो हम क्या याद रखेंगे, यह कथन ट्रेस्कॉट का है। यह कथन किसका है मेरे प्यारे बच्चों? तो ट्रेस्कॉट का है। इस तरह मेरे प्यारे बच्चों मुद्रा हमारी अर्थव्यवस्था की जीवन शक्ति है। हाँ, आज के युग में मेरे प्यारे बच्चों, आज के युग में अगर समाज से रुपया को हटा दिया जाए, आप ही कल्पना कीजिए, अगर आज के युग में मुद्रा को हटा दिया जाए तो अब वस्तु विनिमय प्रणाली से जिंदगी नहीं चल सकता है। हम लोग मुद्रा के द्वारा ही अनेक प्रकार की वस्तुएं और सेवाएं खरीदते रहते हैं। अगर मुद्रा हट जाएगा तो हमारी सारी अर्थव्यवस्था अस्त व्यस्त हो जाएगी। तो इस तरह मुद्रा हमारी अर्थव्यवस्था की आज क्या बन चुकी है, जीवन शक्ति है। आधुनिक युग में मुद्रा बचत एवं साख का भी महत्वपूर्ण कार्य निभाता है। आगे हम लोग पढ़ेंगे बचत और साख का बारे में मेरे प्यारे बच्चों। चलिए इस चैप्टर में हम लोग का सबसे पहला क्वेश्चन मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग का सबसे पहला क्वेश्चन यही बनता है। सबसे पहला क्वेश्चन मेरे प्यारे बच्चों, वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है। विनिमय का अर्थ होता है लेनी देनी, लेन देन, खरीद बिक्री। तो वस्तु विनिमय मेरे प्यारे बच्चों हम लोग को यहाँ पूछ रहा है कि वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है। पुराने जमाने में और अभी भी कहीं कहीं आप लोग ये चीज़ देखते होंगे, तो हम लोग के गांव में अभी भी बहुत सारे सब्जी बेचने वाली आती है, तो हमारी दादी लोग क्या करती है कि उसे ऐसे सब्जी ले लेती है और उसके बदले उसे कुछ धान दे देता है, गेहूं दे देता है, माने एक वस्तु देता है और उसे दूसरे वस्तु लेता है। तो लोग अपनी अपनी ज़रूरत की पूर्ति जब एक का वस्तु लेकर दूसरे का वस्तु देकर पूर्ति कर लेता है, तो इस प्रकार के विनिमय प्रणाली को वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों हमें याद रखना है वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है। जब एक वस्तु वस्तु विनिमय प्रणाली उस प्रणाली को कहा जाता है जिसमें एक वस्तु के बदले दूसरे वस्तु का आदान प्रदान होता है। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, देखिए यहाँ एक पन्ना लाल है, एक मोटा लाल है। मान लीजिए एक पन्ना लाल है और एक मोटा लाल है। पन्ने लाल के पास गाजर है और मोटा लाल के पास धान है इस थैली में। ये इसको धान दे रहा है और इसको गाजर दे रहा है और दोनों अपने अपने ज़रूरत को यहाँ पूर्ति कर रहा है। तो मेरे प्यारे बच्चों, इस प्रकार के विनिमय कार्य को हम लोग क्या कहेंगे? वस्तु विनिमय प्रणाली। तो हमें याद क्या रखना है? वस्तु विनिमय प्रणाली उस प्रणाली को कहा जाता है जिसमें एक वस्तु के बदले दूसरे वस्तु का आदान प्रदान होता है। इसे ही मेरे प्यारे बच्चों हम लोग दूसरे शब्दों में कह सकते हैं, यदि एक वस्तु का किसी दूसरे वस्तु के साथ बिना मुद्रा के प्रत्यक्ष रूप में लेन देन को वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, जब कोई व्यक्ति अपनी वस्तु लेकर किसी दूसरे को देता है और उस व्यक्ति से अपने ज़रूरत के कोई दूसरी वस्तु, तीसरी वस्तु ले लेता है, इस तरह के विनिमय कार्य को हम लोग कहते हैं वस्तु विनिमय प्रणाली। जैसे मेरे प्यारे बच्चों, उदाहरण के लिए हम लिखते हैं गेहूं से चावल बदलना वस्तु विनिमय प्रणाली का, सब्जी से तेल बदलना वस्तु विनिमय प्रणाली कहलाएगा, दूध से दही बदलना वस्तु विनिमय प्रणाली कहेगा। मेरे प्यारे बच्चों, यह प्रणाली अब आप लोग बहुत कम देखने को मिलता होगा, आप लोगों के इधर या कहीं भी बहुत कम देखने को मिलता होगा। यह प्रणाली हमारे पुराने जमाने में प्रचलित थी, जब मुद्रा का आविष्कार नहीं हुआ था मेरे प्यारे बच्चों, तब लोग अपने अपने वस्तु का एक दूसरे को अदल बदल कर अपने जीवन की पूर्ति करते, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते। व्यवहारिक रूप से इस प्रणाली में अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। व्यवहारिक रूप से इस प्रणाली में लोगों को अनेक कठिनाइयों का सामना करना। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपसे ये पूछे कि वस्तु विनिमय प्रणाली किसे कहते हैं, तो हम लोग लिखें जब दो व्यक्ति दो व्यक्ति अपनी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति एक दूसरे का वस्तु ले देकर, एक दूसरे का वस्तु ले देकर पूरा करता है, ऐसी प्रणाली को वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। यह प्रणाली पुराने जमाने में प्रचलित थी। व्यवहारिक जीवन में इस प्रणाली में हमें अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। वस्तु विनिमय प्रणाली की कुछ उदाहरण हम लोग जैसे धान के बदले गेहूं बदलना, सब्जी के बदले तेल बदलना, या मान लीजिए आप के पास कलम है और आपका जो वो दोस्त रोहित है उसके पास सेब है और आपको सेब की ज़रूरत है और उसे कॉपी कलम का ज़रूरत है और आपके पास एक्स्ट्रा कॉपी कलम है तो आप अपना एक्स्ट्रा वाले कॉपी कलम आप अपने दोस्त को देते हैं और उसके बदले अगर दोस्त से आप सेब ले लेते हैं। इस प्रकार के जो विनिमय कार्य हुआ उसे ही मेरे प्यारे बच्चों हम लोग क्या कहेंगे, वस्तु विनिमय प्रणाली कहेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग वस्तु विनिमय प्रणाली अच्छी तरह से समझ गए होंगे। चले हम लोग आगे चले। हो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग अभी समझे कि वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है। वस्तु विनिमय प्रणाली, जब लोग अपनी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति एक दूसरे का वस्तु अदल बदल कर कर लेता है तो ऐसी प्रणाली को वस्तु विनिमय प्रणाली कहा जाता है। यह प्रणाली पुराने जमाने में प्रचलित थी, लेकिन व्यवहारिक जीवन में मेरे प्यारे बच्चों इस प्रणाली में लोगों को अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। इस प्रणाली में लोगों को अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। किस किस तरह की कठिनाइयाँ थी हम लोग इसको Cover करेंगे। हमें अगला क्वेश्चन है, वस्तु विनिमय प्रणाली की क्या क्या कठिनाई थी। तो सबसे पहला मेरे प्यारे बच्चों, पहला कठिनाई जो हम लोगों के सामने आता था वो आता था आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव। आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव का अर्थ क्या हुआ कि वस्तु विनिमय प्रणाली में दो व्यक्तियों के बीच विनिमय कार्य तभी संभव हो जाता था, हो पाता था, जब एक के वस्तु का जरूरत दूसरे को हो और दूसरे के पास जो वस्तु है उसकी जरूरत उस पहले व्यक्ति को हो। अगर दोनों व्यक्ति की का जो वस्तु है वो एक दूसरे को अगर आवश्यकता है तो वस्तु विनिमय प्रणाली हो पाता था, अगर नहीं है तो नहीं हो पाता था। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, आज के युग में विविध प्रकार की वस्तुएं हैं और हमारी आवश्यकताएं अनंत हैं, तो क्या यह संभव था? मेरे प्यारे बच्चों, ऐसा संयोग ही हो पाता था। तो वस्तु विनिमय प्रणाली की सबसे बड़ी कठिनाई क्या थी? आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव। दूसरा मेरे प्यारे बच्चों, मूल्य के सामान्य मापक का अभाव। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, ये बहुत बड़ी घटना है। वस्तु विनिमय प्रणाली के समय कोई भी ऐसा सर्वमान्य मापक नहीं था जिसके सहारे किसी भी वस्तु का मूल्य ठीक ठीक पता लग सके। यह वस्तु विनिमय प्रणाली की दूसरी सबसे बड़ी कठिनाई थी। तीसरा, मूल्य संचयन। मूल्य संचयन का अभाव।
पहला, दूसरा, तीसरा तीसरा हमारा क्या था? मूल्य संचयन के बाद। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, हर व्यक्ति अपने भविष्य के लिए कुछ बचाकर रखना चाहता है, क्योंकि व्यक्ति को वर्तमान आवश्यकताओं के साथ साथ उसकी भविष्य की आवश्यकताएं भी महत्वपूर्ण होती है। लेकिन व्यवहारिक जीवन में हम लोग कुछ इस तरह की वस्तुओं का भी उत्पादन करते हैं जिससे लंबे समय तक हम उसे जमा करके भंडारित करके नहीं रख सकते। जैसे मछली हुआ, सब्जी हुआ, इसको हम लोग अधिक दिनों तक जमा करके नहीं रख सकते। ऐसी वस्तुओं को हम आज के दौर में बेच देते हैं और मुद्रा प्राप्त कर लेते हैं और मुद्रा के रूप में हम लोग संचित करते हैं। लेकिन वस्तु विनिमय प्रणाली में इस तरह का नहीं होता था। सह विभाजन, हाँ मेरे प्यारे बच्चों, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सह विभाजन क्या हुआ कि अगर व्यवहारिक जीवन में कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिसका विभाजित हम नहीं कर सकते हैं, अगर उसे हम विभाजित कर देंगे तो उसकी उपयोगिता नष्ट हो जाएगी। जैसे दो भाई के बीच एक भैंस है और बंटवारा करना है, तो एक भैंस को अगर हम बीच से काट देंगे तो क्या होगा, उसकी उपयोगिता ही नष्ट हो जाएगी, तो बंटवारा ही नहीं होता था। मूल्य स्थानांतरण, एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में भी कठिनाई और भविष्य में भुगतान की भी कठिनाई होती थी। तो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग को याद रखना है, वस्तु विनिमय प्रणाली में होने वाली मूल्य छह प्रकार की कठिनाइयाँ होती थी। पहला क्या है, आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव। दूसरा, मूल्य के सामान्य मापक का अभाव। तीसरा, मूल्य संचयन का अभाव। चौथा मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग को क्या याद रखना है, सह विभाजन का अभाव। पांचवा हमारा क्या था, मूल्य के स्थानांतरण की समस्या। और छठा मेरे प्यारे बच्चों, भविष्य में भविष्य में भुगतान की कठिनाई, भविष्य में भुगतान की कठिनाई। इस तरह मेरे प्यारे बच्चों, हमें ये छह याद रखना है। आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव, मूल्य के सामान्य मापक का अभाव, मूल्य संचयन का अभाव, सह विभाजन का अभाव, मूल्य के स्थानांतरण की समस्या और भविष्य में भुगतान की कठिनाई। वस्तु विनिमय प्रणाली की यह प्रमुख कठिनाई। आइए मेरे प्यारे बच्चों, इन सभी को हम लोग बारी बारी से अध्ययन करते हैं। पहला, वस्तु विनिमय प्रणाली का सबसे पहला कठिनाई और सबसे महत्वपूर्ण कठिनाई क्या था मेरे प्यारे? आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव। वस्तु विनिमय प्रणाली की यह एक प्रमुख कठिनाई थी। जब एक व्यक्ति की जरूरत दूसरे व्यक्ति से मेल खाने पर ही विनिमय कार्य हो पाता था, लेकिन व्यवहारिक जीवन में यह हमेशा नहीं हो पाता। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, आप ही समझिए कि वस्तु विनिमय प्रणाली में आपके पास, मान लीजिए आप के पास जो है तो आपके पास कपड़े हैं और आपको कलम की जरूरत है, आपको पुस्तक की जरूरत है और आपके दोस्त के पास कलम की ज़रूरत उसके पास जो है तो कपड़े की ज़रूरत है, लेकिन उसके पास सेब है, तो क्या आप उसको दे पाइएगा? नहीं दीजिएगा। क्यों नहीं? क्योंकि आपको जो चीज़ की ज़रूरत है वो उसके पास तो नहीं है। तो मेरे प्यारे बच्चों, क्या याद रखना है हम लोग को, वस्तु विनिमय प्रणाली की सबसे बड़ी प्रमुख कठिनाई क्या थी? सबसे प्रमुख कठिनाई थी आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव। आवश्यकता के दोहरे संयोग का अर्थ क्या होता है? एक व्यक्ति की जरूरत दूसरे व्यक्ति से मेल खा खा जाए, लेकिन व्यवहारिक जीवन में यह हमेशा नहीं हो पाता। इसी तरह मेरे प्यारे बच्चों, दूसरा हम लोगों का क्या है? मूल्य के सामान्य मापक का अभाव। वस्तु विनिमय प्रणाली में, वस्तु विनिमय प्रणाली में यह दूसरी बड़ी कठिनाई थी। ऐसा कोई सर्वमान्य मापक नहीं था जिसकी सहायता से सभी प्रकार की वस्तुओं एवं सेवाओं के मूल्य को ठीक से माप सके। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, वस्तु विनिमय प्रणाली के समय ऐसा कोई सर्वमान्य मापक नहीं था जिसकी सहायता से किसी भी वस्तु का मूल्य सही सही माप सके। तो हम दो याद कर लिए, पहला आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव, दूसरा मूल्य माप, तीसरा मूल्य संचयन का अभाव। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, ये भी वस्तु विनिमय प्रणाली की बहुत बड़ी घटना है। मूल्य संचयन का अभाव। वस्तु विनिमय प्रणाली में लोगों द्वारा उत्पादित वस्तुओं के संचयन की असुविधा थी। व्यवहारिक जीवन में बहुत से ऐसी वस्तुओं का उत्पादन हो जाता है जो शीघ्र नष्ट हो जाती है, जैसे मछली, फल, सब्जी इत्यादि। ऐसी नष्ट होने वाली वस्तुओं को भविष्य के लिए बचाकर नहीं रखा जाता। वस्तु विनिमय प्रणाली के समय मान लीजिए मेरे प्यारे बच्चों, हमारे पास बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मछलियाँ हो गई, तो इसे हम ज़्यादा दिनों तक संचित करके नहीं रख सकते हैं, क्योंकि मछली को ज़्यादा दिनों तक संचित करके रखेंगे तो यह मृत हो मर जाएगी, नष्ट हो जाएगी। इसी तरह मेरे प्यारे बच्चों, मान लीजिए ये सब्जी है, इस सब्जी को हमारे पास बहुत ज़्यादा हुआ या आपके पास बहुत, तो आप पाँच साल तक रख सकते हैं, दो साल तक रख सकते हैं। ये तो दो महीना के अंदर क्या कहें, आपको पाँच से दस दिन के अंदर अगर आप खेत से काट के लाते हैं तो खराब होने लगता है। तो इन वस्तु को आप ज़्यादा दिनों तक संचित करके नहीं रख सकते थे। तो वस्तु विनिमय प्रणाली में यह भी एक बहुत बड़ी कठिनाई थी। अब क्या हुआ, अब तो मुद्रा आ गया, हम लोग क्या करते हैं, मार्केट में ले जाकर इसे बेच देते हैं और इससे हम लोग मुद्रा प्राप्त कर लेते हैं और मुद्रा के रूप में हम वस्तु को बहुत अधिक दिनों तक संचित कर लेते हैं। मुद्रा को हम जब चाहे तब हम लोग यूज कर सकते हैं, क्योंकि पुराना होने पर भी इसकी उपयोगिता नष्ट नहीं होती है। ये कहें कि नोट पुराना होता ही नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस बात को अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि वस्तु विनिमय प्रणाली में यह भी एक बहुत बड़ी कठिनाई थी कि लोगों द्वारा बहुत सारे ऐसी वस्तुओं की उत्पादित होती थी जिसका संचयन हम ज़्यादा दिनों तक नहीं कर सकते हैं, जैसे मछली हुआ, सब्जी हुआ, फल हुआ। इन वस्तुओं को अगर ज़्यादा दिनों तक हम लोग रखेंगे तो नष्ट हो जाएगी इसकी उपयोगिता। ये भी हमारा एक बहुत बड़ी कठिनाई था।
सह विभाजन। हाँ मेरे प्यारे बच्चों देखिए सह विभाजन, यहाँ मैं आपको एक चित्र के सहायता से आपको समझाने का कोशिश किया हूँ सह विभाजन का। यहाँ देखिए दो आपके ही गांव में होता होगा, दो औरतें हैं और उसके पास एक बकरी है और दोनों दो भाई, जैसे दो भाई भिन्न होता है, तो इसको अब बांटना है। तो वस्तु विनिमय प्रणाली में एक वस्तु है और विभाजित करना है, तो हम तो इसको विभाजित नहीं कर सकते हैं। अगर इसको हम यहाँ से काट देंगे तो क्या हो जाएगी, इस बकरी की उपयोगिता ही नष्ट हो जाएगी। तो वस्तु विनिमय प्रणाली में मेरे प्यारे बच्चों इस तरह का भी बहुत बड़ा समस्या होता था। वस्तु विनिमय प्रणाली में इस प्रकार की कठिनाई उस समय उस समय होती थी जब सजीव वस्तुओं को बांटना होता था। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, सजीव वस्तुओं को बांटना होता है, क्योंकि ऐसी वस्तुओं को विभाजन करने से उसकी उपयोगिता क्या हो जाएगी, नष्ट हो जाएगी। ये बेचारा बकरी मर जाएगा तो क्या इसका बांट कर करेगा। तो अब क्या होता है, तो अब मेरे प्यारे बच्चों अब मुद्रा आ गया है, हम लोग क्या करते हैं, इसका रेट लगा देते हैं, रेट लगा देते हैं। चलो इसका रेट हो गया पाँच हजार रुपया। अब इनको बोला जाता है या तो तुम आधा, चूंकि आधा आधा बांटना था, दो भाई का बंटवारा है, तो पच्चीस सौ रुपया तुम इसको दे दो, तुम अपना बकरी रख लो, या नहीं तो तुम ही पच्चीस सौ रुपया दे दो, तुम बकरी रख लो। कहने का मतलब है कि मुद्रा के द्वारा हम वस्तु को हम लोग बांट देते हैं, चाहे वो वस्तु सजीव हो या निर्जीव हो, हम लोग मुद्रा के द्वारा वस्तुओं को बांट देते हैं। लेकिन वस्तु विनिमय प्रणाली में मेरे प्यारे बच्चों इस प्रकार की समस्याएं बहुत जटिल थी। इस प्रकार की समस्याएं मेरे प्यारे बच्चों बहुत ज़्यादा जटिल थी। वस्तु विनिमय प्रणाली में हम इस तरह के कार्य नहीं कर सकते थे। अगला मेरे प्यारे बच्चों पांचवा, मूल्य स्थानांतरण की समस्या। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, वस्तु विनिमय प्रणाली में यह भी बहुत बड़ा समस्या था, मूल्य स्थानांतरण। मूल्य स्थानांतरण का अर्थ क्या होता है कि एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर करना। मान लीजिए जैसे आ, हम दो भाई हैं और एक भाई हम घर पे रह रहे हैं और एक भाई दिल्ली रह रहा है, और वो घर पे आया, बोला हमारा बंटवारा कर दीजिए, मैं दिल्ली चला जाऊंगा, मैं यहाँ नहीं रहूंगा। तो मान लीजिए हम उसका सब कुछ बंटवारा कर दीजिए, घर का बंटवारा कर दिए, बागान का बंटवारा कर दिए, खेत का बंटवारा कर दिए मेरे प्यारे बच्चों। अब उसके पास समस्या क्या था कि वस्तु विनिमय प्रणाली में मेरे प्यारे बच्चों, वस्तु विनिमय प्रणाली में क्या समस्या था, वस्तु विनिमय प्रणाली में समस्या था वो घर को कैसे स्थानांतरित करेगा, घर को कैसे ले जाएगा, घर नहीं ले जा सकता है। आम का बगान है वो कैसे ले जाएगा, नहीं ले जा सकता है।
खेत है वो नहीं ले जा सकता है। वस्तु विनिमय प्रणाली में ऐसे क्या होता था, उसे संपत्ति को एक स्थान पे छोड़ना पड़ता था। तो वही बात है मेरे प्यारे बच्चों, मूल्य स्थानांतरण की समस्या लिखना है, वस्तु विनिमय प्रणाली में मूल्य स्थानांतरण की कठिनाई होती थी। यह कठिनाई उस समय और अधिक बढ़ जाती थी, यह कठिनाई उस समय और अधिक बढ़ जाती थी जब कोई व्यक्ति एक स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर रहना पड़ता। ऐसी स्थिति में अपनी संपत्ति को छोड़कर ही जाना पड़ता था, क्योंकि उसे बेचना क्या था, वस्तु विनिमय प्रणाली में कठिनाई था। लेकिन आज जब मुद्रा का आविष्कार हो गया है तो क्या करता है, यहाँ का मकान अपना बेच लिया, अपना बगान बेच लिया, अपना खेत बेच लिया और मुद्रा के रूप में प्राप्त कर लिया। इस मुद्रा को फिर जहाँ रहता है वहाँ जाके उस मुद्रा से अनेक प्रकार की अपनी जरूरत की वस्तुओं और सेवाएं खरीद लेता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, हम उम्मीद करते हैं कि आप वस्तु विनिमय प्रणाली की कठिनाइयों को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। वस्तु विनिमय प्रणाली में अनेक प्रकार की कठिनाइयाँ आती है। चलिए आगे, बहुत ही प्यारा प्रश्न है, मौद्रिक प्रणाली क्या है? मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग मौद्रिक प्रणाली के बारे, मुद्रा के बारे में, तो आप जानते ही हैं मौद्रिक प्रणाली मतलब वस्तु की खरीद बिक्री रुपया के माध्यम से करना। हम लोग अपनी भाषा में इस बात को बोले तो वस्तु की खरीद बिक्री मेरे प्यारे बच्चों किसके माध्यम से, मुद्रा के माध्यम से करना, तो उसे हम मौद्रिक प्रणाली कहते हैं। जैसे देखिए मेरे प्यारे बच्चों, ये एक छात्र है, एक लड़का है जो एक किताब खरीद रहा है। क्या कर रहा है, ये किताब खरीद रहा है और यह किताब खरीदने के लिए दुकानदार को क्या कर रहा है, पैसा दे रहा है और दुकानदार उसे क्या कर रहा है, उसके बदले किताब दे रहा है। तो यहाँ क्या हुआ, यह व्यक्ति इस वस्तु को मुद्रा के माध्यम से खरीदा। जैसे यहाँ एक दुकानदार अपनी सारी सब्जियां बेचकर मुद्रा प्राप्त करता है। यहाँ मेरे प्यारे बच्चों देखिए, दिखाने का उदाहरण से मैं आपको समझाने का कोशिश किया हूँ कि एक व्यक्ति घर खरीद रहा है और खरीदने के लिए क्या दे रहा है, मुद्रा दे रहा है। तो कहने का मतलब जब व्यक्ति, याद रखेंगे, जब विनिमय का सारा कार्य, चाहे कुछ भी हो, सब्जी खरीदना हो, किताब खरीदना हो, घर खरीदना हो या अपनी जरूरत की जो भी सामान खरीदनी हो, तो जब विनिमय का सारा कार्य मुद्रा के माध्यम से किया जाता है तो उसे मौद्रिक प्रणाली कहते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, हमें याद रखना है कि जब व्यक्ति विनिमय का सारा कार्य मुद्रा के माध्यम से, रुपया के माध्यम से करता है, तो इस प्रणाली को क्या कहते हैं, मौद्रिक प्रणाली। इस प्रणाली में पहले कोई व्यक्ति, हाँ, इस प्रणाली कैसे होता है, जैसे मैं मेरे प्यारे बच्चों, इस प्रणाली में क्या होता है, कोई पहले व्यक्ति अपनी सेवा या वस्तु बेचकर पहले रुपया कमाता है, मतलब मुद्रा कमा लेता है, और फिर उस मुद्रा से अपने जीवन की जरूरत की वस्तुओं या सेवाएं खरीद लेता है। तो लिखे, इस प्रणाली में कोई व्यक्ति वस्तु या सेवा बेचकर मुद्रा प्राप्त करता है और फिर उस मुद्रा से अपनी आवश्यकताओं की वस्तुएं प्राप्त कर लेता है। वर्तमान समय में अर्थव्यवस्था में लगभग सारा विनिमय कार्य मुद्रा के माध्यम से ही किया जाता है। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, आज के ज़माने में आप जानते हैं कि सारा कार्य, सारा विनिमय कार्य किस किसके माध्यम से हो रहा है, मुद्रा के। जैसे आप कहीं पढ़ते होंगे तो वहाँ कोचिंग फीस देते होंगे या स्कूल फीस देते होंगे, ट्यूशन फीस आप लोग देते होंगे, तो क्या करते होंगे, मुद्रा देते होंगे। आप कहीं इलाज कराने जाते होंगे तो वहाँ डॉक्टर आपको सेवा देता है, इलाज करता है, लेकिन उसके बदले में आप उसको क्या करते हैं, मुद्रा देते हैं। तो सारा कार्य आप किसके माध्यम से कर रहे हैं, मुद्रा के माध्यम से। तो मेरे प्यारे बच्चों, हमें याद रखना है, हम लोगों से ये पूछे कि वस्तु विनिमय मौद्रिक प्रणाली क्या है, तो हम लोग क्या लिखेंगे एग्जाम में कि जब विनिमय का सारा कार्य मुद्रा के माध्यम से किया जाता है, जब विनिमय का सारा कार्य मुद्रा के माध्यम से किया जाता है तो उसे मौद्रिक प्रणाली कहते हैं। इस प्रणाली में पहले व्यक्ति कोई वस्तु या सेवा बेचकर मुद्रा प्राप्त करता है और फिर उस मुद्रा से अपनी आवश्यकताएं की वस्तु खरीद लेता है, प्राप्त कर ले। वर्तमान समय में अर्थव्यवस्था के लगभग सारा विनिमय कार्य मुद्रा के माध्यम से हो रहा है। मुद्रा के आविष्कार हो जाने पर वस्तु विनिमय प्रणाली में होने वाली कठिनाई स्वतः समाप्त हो गया। जब मुद्रा का आविष्कार हुआ तो वस्तु विनिमय प्रणाली में जितने प्रकार की कठिनाइयां थी मेरे प्यारे बच्चों, वे सभी कठिनाइयां स्वतः समाप्त हो गई। आधुनिक सामाजिक एवं व्यवसायिक जीवन का संचालन मुद्रा के ही माध्यम से हो रहा है। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, आज के कार्य, आज की जो सामाजिक और ये व्यवसायिक जिंदगी है उसमें मुद्रा के माध्यम से ही सारा कार्य। वास्तव में मुद्रा का विकास एक तरह से मानव सभ्यता का विकास का इतिहास। मेरे प्यारे बच्चों, ये याद रखिएगा, एग्जाम में हमें इतना ही लिखना है, मौद्रिक प्रणाली किसे कहते हैं हम लोग। लेकिन इस तरह भी ये सब यह याद रखना है कि मुद्रा के आविष्कार हो जाने पर वस्तु विनिमय प्रणाली की कठिनाई स्वतः समाप्त हो गई। आधुनिक सामाजिक एवं व्यवसायिक जीवन का संचालन मुद्रा के ही माध्यम से होता है। वास्तव में मुद्रा का विकास का इतिहास एक तरह से मानव सभ्यता के विकास का इतिहास है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस बात को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन मेरे प्यारे, बहुत ही वीवीआई प्रश्न, मुद्रा क्या है? मुद्रा क्या है? आप लोग यहाँ देख रहे हैं मुद्रा, मुद्रा क्या है?
हम लोग मुद्रा देखते हैं, दो हजारिया है, अब तो हमारा सरकार भी इसको बैन लगा दिया। मुद्रा क्या है? तो साधारण अर्थों में हम लोग मुद्रा का मतलब क्या जानते हैं? मुद्रा का मतलब हम लोग जानते हैं धातु का बना सिक्का, धातु का बना सिक्का, या नहीं तो कागजी नोट, ये कागजी नोट जिस पर सरकारी मुहर या चिन्ह लगा होता है। मेरे प्यारे बच्चों, वही मुद्रा क्या है तो हम लोग परिभाषा में लिखेंगे, साधारण बोलचाल की भाषा में मुद्रा का अर्थ होता है धातु के बने सिक्का या कागजी नोट जिस पर सरकारी मुहर या चिन्ह लगा होता है। मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग तो यही जानते हैं, लेकिन अर्थशास्त्र में, लेकिन अर्थशास्त्र में अनेक अर्थशास्त्रियों ने मुद्रा को अपने अपने ढंग से परिभाषित किया। मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग तो यही जानते हैं मुद्रा का अर्थ मतलब क्या होता है, धातु का बना सिक्का या कागजी नोट जिसे सरकार मान्यता दिया हुआ, उसको लेकर हम लोग सारा विनिमय खर्च करते हैं। तो साधारण बोलचाल के भाषा में हम लोग क्या याद रखेंगे? साधारण बोलचाल के भाषा में मेरे प्यारे बच्चों हम लोग याद रखेंगे कि धातु के बने सिक्के या कागजी नोट जिस पर सरकारी मुहर लगा। लेकिन बहुत सारे अर्थशास्त्रियों ने मुद्रा को अपने अपने ढंग से परिभाषित। प्रोफेसर हार्टले बिट्स, हार्टले बिट्स के अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है। मेरे प्यारे बच्चों, आपको याद रखना है, बराबर ऑब्जेक्टिव पूछता रहता है, किसने कहा था मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करता है? तो हम लोग क्या याद रखेंगे, किसने बोला था? हार्टले। इसी तरह क्राउथर के अनुसार मुद्रा वह वस्तु है जो विनिमय के माध्यम के रूप में सामान्यतः सार्वग्राह्य हो तथा साथ ही जो मूल्य संचयन का भी कार्य करता हो। साथ ही क्या करता हो मेरे प्यारे बच्चों? मूल्य संचयन का भी कार्य करता हो। अगला, इसी तरह मेरे प्यारे बच्चों क्राउथर के अनुसार, क्राउथर के अनुसार हो गया, प्रोफेसर हार्टले के अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करता है। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, ये दोनों एक ही हो गया है प्रोफेसर हार्टले के अनुसार। उसी तरह प्रोफेसर बकार के अनुसार मुद्रा वह वस्तु है जो वस्तुओं के मूल्य अथवा ऋणों के भुगतान में स्वतंत्रता पूर्वक हस्तांतरित होती रहती है, जो भुगतान करने वाले व्यक्ति की चरित्र अथवा साख का पता लगाए बगैर ही स्वीकार की जाती है। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, आप मुद्रा किसी से भी प्राप्त कर लेते हैं। आप लोग देखते होंगे बाजार में, चाहे किसी भी जाति का व्यक्ति हो, चाहे कैसा भी व्यक्ति हो, मुद्रा लेके आया, दुनिया उससे खुदरा हो जाता है। ये नहीं देखा जाता कि काला व्यक्ति है, गोरा व्यक्ति है, श्यामला व्यक्ति है, गंदा व्यक्ति है या अच्छा व्यक्ति है, धनवान व्यक्ति है या गरीब व्यक्ति है।
चोर है या साधु है, मुद्रा है ना उसके पास, सब कुछ हो जाएगा। कोई बोला मेरे प्यारे बच्चों, इसी तरह काउथर के अनुसार मुद्रा वह वस्तु है जो विनिमय के माध्यम के रूप में सर्व सामान्यतः सर्वग्राह्य हो तथा साथ ही जो मूल्य संचयन का कार्य भी करती हो। इसी तरह प्रोफेसर हार्टले बिट्स के अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है। यह मेरे प्यारे बच्चों दो चार बार लिखा गया है, इसके लिए सॉरी। इसी तरह मुद्रा का अनेक लोग परिभाषा परिभाषित किया। कोरवर्ल्ड के अनुसार देखिए मेरे प्यारे बच्चों, मुद्रा कितना इंपॉर्टेंट है। मुद्रा के विषय में हर अर्थशास्त्री कुछ न कुछ अपने तरह से बातों को रखा है। तो इसी क्रम में हम लोग याद करते हैं कोलवर्न के अनुसार मुद्रा वह है जो मूल्य का मापक एवं भुगतान का साधन है। नेप के अनुसार, नेप ने क्या कहा? तो नेप के अनुसार कोई भी वस्तु जो राज्य द्वारा मुद्रा घोषित की जाती है कि हम वह मुद्रा कहलाती है। मेरे प्यारे बच्चों, आपसे ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है, कोई भी वस्तु जो राज्य द्वारा मुद्रा घोषित कर की जा की गई है वह मुद्रा कहलाती है। यह किसने कहा था? आपको याद रखना है, नैप ने कहा था। कौन कहा था मेरे प्यारे? इसी तरह सेलिंगमैन नाम सभी ऐसा है के अनुसार मुद्रा वह वस्तु है जो सामान्य स्वीकृत हो। अब मेरे प्यारे बच्चों, इस तरह हम लोग मुद्रा का एक सर्वमान्य परिभाषा हम लोग कैसे लिखेंगे? तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर हमें एग्जाम में पूछे कि मुद्रा क्या है तो हम लोग लिखेंगे सामान्य बोलचाल के भाषा में मुद्रा का अर्थ धातु के बने सिक्के या कागजी नोट होता है जिस पर सरकारी मोहर या चिन्ह लगा हो। और उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों हम सब ये लिखेंगे मुद्रा के विषय सामान्य स्वीकृत क्या लिखेंगे मेरे प्यारे बच्चों? सामान्य स्वीकृति प्राप्त एवं विधि ग्राह्य स्वतंत्र रूप से प्रचलित कोई भी वस्तु जो विनिमय के माध्यम मूल्य के सामान्य मापक, ऋण के भुगतान का मापदंड तथा संचयन के साधन के रूप में कार्य करती है, मुद्रा कहलाती है। मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग एग्जाम में क्या लिखेंगे? सामान्य स्वीकृति प्राप्त विधिग्राह्य लीगल टेंडर, विधिग्राह्य एवं स्वतंत्र रूप से प्रचलित कोई भी वस्तु जो विनिमय के माध्यम मूल्य के सामान्य मापक तथा ऋण के भुगतान के मापदंड तथा मूल्य संचयन के साधन के रूप में कार्य करती है, मुद्रा कहलाती है। क्या कहलाती है मेरे प्यारे बच्चों? मुद्रा कहलाती है।
मेरे प्यारे बच्चों, आइए हम लोग आगे देखें इस विश्व में मुद्रा को किन किन नामों से जाना जाता है, मुद्रा को किन किन नामों से जाना जाता है। मेरे प्यारे बच्चों <coughs> सॉरी, मुद्रा को किन किन नामों से जाना जाता है। हमारे देश में, हमारे देश भारत में मेरे प्यारे बच्चों, हमारे भारत में मुद्रा को क्या कहा जाता है? रुपया। पाकिस्तान में मेरे प्यारे बच्चों क्या कहा जाता है? रुपया। बांग्लादेश में मुद्रा को किस नाम से जाना जाता है? टका के नाम से जाना जाता है। नेपाल में रुपया के नाम। अमेरिका में मेरे प्यारे बच्चों, अमेरिका में अमेरिकी मुद्रा का क्या नाम है? हम लोग याद रखेंगे, अमेरिकी मुद्रा को क्या कहा जाता है? डॉलर कहा जाता है। अमेरिकी मुद्रा को क्या कहा जाता है मेरे प्यारे बच्चों? डॉलर कहा जाता है। इसी तरह इंग्लैंड में पाउंड होता है। रूसी मुद्रा का नाम क्या है? रुआल है। सिंगापुर में डॉलर, अफगानिस्तान में अफगानी, ईरान में रियाल, इराक में दिनार और स्वीडन में मेरे प्यारे बच्चों क्रोना। हमें क्या याद रखना है? स्वीडन में क्रोना। मेरे प्यारे बच्चों, आपसे पूछा जाएगा कि भारतीय मुद्रा का, भारतीय मुद्रा का क्या नाम है? तो हम लोग याद क्या रखेंगे? रुपया। पाकिस्तान रुपया, बांग्लादेश में टका कहा जाता है, नेपाल में रुपया, अमेरिका, अमेरिकी मुद्रा का नाम मेरे प्यारे बच्चों डॉलर, याद रखिएगा। इंग्लैंड में पाउंड, रूस रुआल, सिंगापुर डॉलर, अफगानिस्तान अफगानी, ईरान रियाल, इराक दिनार और स्वीडन में क्रोना होता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज के video में इतना ही। अगर हमारा video आपको पसंद आया होगा तो video को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस प्रकार के video देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। मेरे प्यारे बच्चों, बहुत जल्द ही हम आप लोगों को पीडीएफ भी प्रोवाइड कराएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।